Good morning, this is Vivek Gupta, MBBS counselor नहीं Career Counselor भी। और आज बात करते हैं जो NEET 24 में नंबर्स हमें बढ़े हुए नज़र आ रहे हैं उनका इम्पैक्ट क्या हो सकता है, क्योंकि काफ़ी आप में से लोग परेशान हो रहे हैं, घबरा रहे हैं कि सर जो इस बार 4 लाख बच्चे फालतू नीट में बैठ रहे हैं उसका इम्पैक्ट क्या होगा <clears throat> ओवरऑल। सो देखिए, सबसे पहले तो आप समझते हैं कि नीट जो कि MBBS, BDS, आयुर्वेदिक, नर्सिंग का एकमात्र पेपर है, और अभी भी ये मानता है और मानता गलत भी नहीं है कि one of the safest careers in India is becoming a Ayurveda allopathy doctor, followed by nursing, BSc, and then if nothing happens maybe a Ayurvedic homeopathy doctor और a BDS. So because of that NEET की पॉपुलैरिटी हमेशा बढ़ती रहेगी और शायद अब तो वो डबल हो गया है जेईई मेन से। पाँच साल पहले, सात साल पहले जितने लोग नीट लेते थे उतने लोग जेईई लेते थे, लेकिन अब डबल का फ़र्क हो गया है। सो नीट की पॉपुलैरिटी जैसे कहते हैं दिन दोगुनी रात चौगुनी तरक्की कर रही है और उसी वजह से competition बढ़ रहा है। एक चीज़ मैं और क्लियर कर दूं कि मैं भी कभी कभार रैंडमली बोल देता हूँ, लेकिन जब काउंसलिंग स्टार्ट होती है मैं हमेशा बच्चों से कहता हूँ कि what actually matters is your all India rank and category rank and of course आपका क्या स्टेट डोमिसाइल है, स्पेशली क्योंकि हम जानते हैं कि MBBS के सीट्स में बहुत ज़्यादा रोल स्टेट्स का है, unlike engineering and all that. So लेकिन आसान भाषा में मार्क्स बोलना आसान होता है जी, 540 ले आओ, 580 ले आओ, बट एक्चुअली जब हम बोलते हैं ना 580 ले आओ तो हमें ना एक रफ आइडिया होता है कि 580 पे लास्ट ईयर लेट्स से 1,10,000 रैंक थी। तो बेसिकली हम बिना कहे, हम का मतलब जो भी मेरी तरह से वीडियोस बनाते हैं, काउंसलर्स होते हैं, हम इनडायरेक्टली ये इशारा कर रहे हैं कि आप रैंक आपकी इसमें आनी चाहिए। तो हम चाहे मार्क्स की बात करते हैं, लेकिन हमारे मार्क्स के पीछे का जो भाव होता है वो कैटेगरी या ऑल इंडिया रैंक का होता है, क्योंकि अल्टीमेटली it's a competition ना। अब मान लो पेपर इतना आसान टुच्चा बना दे नीट वाले कि हर बच्चा 650 ले आए, तो फिर तो पता चलेगा 630 वाले को भी एक भी सीट नहीं मिल रही, और पेपर इतना मुश्किल आ जाए कि किसी के भी 650 पार ना हो, तो पता चलेगा कि 500 नंबर पे सरकारी सीट मिल रही है। तो it is actually what matters is the rank, how you have performed vis a vis others. और इसीलिए मैं हमेशा कहता हूँ उस चीज़ में फ़ायदा होता है कि जब आप बड़े-बड़े कोचिंग सेंटर से पढ़ रहे होते हैं तो आप ये देखते हैं कि जो आपने ऑल इंडिया टेस्ट लिया उसमें आपके कितने मार्क आए वो तो एक चीज़ है, दूसरा उस पर्टिकुलर टेस्ट में आपकी रैंक क्या है। तो लेट्स से आप किसी एलन के आपने टेस्ट लिया तो 1 लाख बच्चों ने अगर वो टेस्ट लिया और आप उसके अंदर आपकी 10,000 रैंक है, तो 1 लाख में आप 10,000 हो, तो अगर 18 लाख बच्चे होंगे, 25 लाख होंगे, तो शायद आपकी रैंक 2.5 लाख है ना एवरेज में। तो 2.5 लाख रैंक का फिर आपको रफली आइडिया लग जाएगा कि आप कहाँ स्टैंड करते हो, राइट। तो it is actually the rank matters, क्योंकि ये रिलेटिव दुनिया है, competition की दुनिया है, इसमें ये भी हो सकता है। लेकिन हैविंग सेड that, फिर से जो हम एक ट्रेंड देखते हैं, पेपर कभी ऐसा नहीं होता कि बहुत ऊपर चला जाए बहुत नीचे चला जाए। सो पेपर की डिफ़िकल्टी 2 4 5% ऊपर नीचे होती है, इसलिए रफ एस्टिमेट्स हमेशा काम करते हैं कि भाई लास्ट ईयर अगर 350 पे मैं फिर से रफली बोल रहा हूँ, ढाई लाख रैंक थी, इस बार 350 नंबर पे उतनी ही रैंक होगी, 10 परसेंट ऊपर या नीचे, ये पहला लॉजिक होता है। दूसरा, जब competition बढ़ता है तो हमेशा मान के चलते हैं कि पढ़ने वाले बच्चे भी आ गए सिस्टम में, डाउन वाले भी आ गए हैं। तो आप देखोगे कि परसेंटाइल 50 परसेंट परसेंटाइल जिसको हम नीट क्वालिफाई स्कोर कहते हैं, वो मोटा मोटी एक ही रेंज में चलता है। जनरल कैटेगरी का पिछले तीन चार साल से हमेशा एक सौ तीस चालीस के बीच में है ना, जबकि नीट के एस्पिरेंट्स कितने बढ़ गए। क्योंकि जब एक नए एक लाख बच्चे आते हैं तो पता नहीं क्यों ऐसा होता है कि उसमें से एक सात सौ वाला भी आएगा, फिर कुछ छः सौ पचास वाले, कुछ छः सौ वाले, कुछ पचास वाले भी। और ना मैथमेटिक्स की भाषा में इसको कहते हैं नॉर्मल कर्व। तो हमेशा नॉर्मल कर्व ही बनता है और जितने बच्चे नॉर्मल कर्व में इस तरफ आते हैं उतने ही बच्चे इस तरफ आते हैं जितने इस तरफ आते हैं, और उसके हिसाब से मोटा मोटी जो ट्रेंड है वो सेम ही रहता है in terms of marks and distribution. फिर भी देखिए सीट्स इस साल उम्मीद है कि दस हज़ार के करीब बढ़ेंगी जो नए कॉलेज की आई है। लास्ट ईयर तक एक लाख बारह हज़ार थी, पर दस हज़ार भी बढ़ती है टेन परसेंट, तो उस बार बच्चे बढ़ने वाले हैं बीस परसेंट। सो सच बताऊँ तो देखिए competition तो बढ़ने की उम्मीद है ही, बोथ फॉर सरकारी एज वेल एज प्राइवेट। और एक चीज़ भी हमेशा जो मेरे पास बच्चे आते हैं मैं हमेशा समझाता हूँ कि देखिए जिसको 300 नंबर पे, 250 नंबर पे, या ऐसा कहना चाहिए पाँच लाख वाले रैंक पे सीट मिल रही है, वो क्यों मिल रही है? सीट तो खाली एक लाख दस हज़ार थी, क्योंकि सरकारी के बाद या कह लो फ्री सीट के बाद कई बच्चे ऐसे होते हैं जो सीट ले नहीं पाते। और ये मैं हैरान हूँ जब मैं पेरेंट्स को समझाता हूँ ना, उन्हें बड़ी हैरानी होती है। मैं कहता हूँ सर आपको पता है कई बच्चे ऐसे मेरे भी क्लाइंट होते हैं 610 नंबर वाला जो रिपीट कर रहा है, जिसको इंडिया का बेस्ट प्राइवेट मेडिकल कॉलेज मिल सकता था, सबसे सस्ता वाला, चाहे हम केरल की बात करें चाहे कस्तूरबा की बात करें, लेकिन उनकी फैमिली तो वो भी अफोर्ड नहीं कर सकती। They are they are only and only for सरकारी, क्योंकि ये लोग वो होते हैं जो 300 नंबर पे बेस्ट सरकार प्राइवेट या कस्तूरबा ढूंढ रहे हैं। तो पहले उन्हें मुझे समझाना पड़ता है कि 600 नंबर वाले भी हैं जो छोड़ देते हैं, इसी वजह से प्राइवेट बहुत सारे छोड़ते हैं बिकॉज ऑफ फीस, तो वो नीचे आती है ऐसे कट ऑफ, और हमको 200 नंबर पे भी कॉलेज मिल जाता है। वो बात अलग है वो तमिलनाडु की डीम्ड मिलती हैं और डिफरेंट डिफरेंट लॉजिक प्ले करते हैं। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि मेडिकल एडमिशन्स में स्टेट्स का बहुत रोल है, हर स्टेट्स के अपने रूल हैं। कोई बिल्कुल क्लोज स्टेट है पंजाब गुजरात की तरह, कोई सेमी क्लोज स्टेट है राजस्थान की तरह पहले दो राउंड तक, किसी में ये है कि फुल्ली ओपन है यूपी की तरह कि हर सीट पूरे हिंदुस्तान के लिए अवेलेबल है, तो कोई कर्नाटका केरला की है कि कुछ पंद्रह परसेंट सीटें ही अवेलेबल हैं, या आंध्रा तेलंगाना। तो इस तरह से हर स्टेट का रूल अलग है, उसके हिसाब से हर स्टेट अपनी काउंसलिंग करता है और एक सेंट्रल काउंसलिंग होती है जो एमसीसी करता है। तो हैविंग सेड that competition बहुत ज़्यादा है।
बट आने वाले competition को देख के घबराए मत और फ्रॉड एजेंट के चक्कर में मत पड़ जाएं, क्योंकि आप में से कई लोग घबरा रहे हैं और लोगों के पास जा रहे हैं और कह रहे हैं जी मेरी सीट बुक कर दो, मेरी सीट बुक कर दो। मैंने वीडियो पहले डाला था, 2023 के रूल देखिए आप, सीट बुकिंग अब हर जगह नहीं हो सकती। अगर हम 2023 के रूल की बात करें तो एमसीसी काउंसलिंग तो बिल्कुल ट्रांसपेरेंट हो गई, चौथा राउंड भी ऑनलाइन था। That means वो इक्यावन डीम्ड यूनिवर्सिटी जिसकी काउंसलिंग एमसीसी करता है, जिसमें तीनों कस्तूरबा के कैंपस आते हैं, अमृता कोची, अमृता फरीदाबाद आता है, जेएसएस मैसूर आता है, जेएलएन बेलागावी, भारतीय विद्यापीठ, डीवाई पाटिल। किसी भी कॉलेज में किसी भी तरीके से साइड डोर से एडमिशन पॉसिबल नहीं है। हाँ, इनमें से सभी कॉलेजों में एनआरआई सीट्स होती हैं पंद्रह परसेंट, पर उसके लिए भी जो एनआरआई स्पॉन्सर्ड पेपर होता है वो रियल ब्लड रिलेशन का चाहिए होता है, सगे चाचा ताऊ मामा बुआ, हाँ चाचा ताऊ बुआ मामा मामा मौसी, मतलब फर्स्ट ब्लड जिसे हम कहते हैं, सिर्फ वही चलता है। क्योंकि कई आप कोई मेरे पास भी आए लोग ना, फ़ोन आने शुरू हो गए हैं, भाई ढाई हज़ार रुपये देके कहते हैं सर किसी का फ़ोन आया कि डी वाई पाटिल में कंफर्म करा दूंगा, आ, तो मैं कहता हूँ भाई सर डी वाई पाटिल तो वैसे ही मिल जाता है ढाई सौ नंबर पे, उसमें आपको किसी को पैसे देने की क्या ज़रूरत है, और पौने दो करोड़ उसका पैकेज है और उससे आप उसको बीस लाख रुपये भी दे रहे हो, तो वो तो कुछ नहीं करेगा, वो सिर्फ आपके लिए चॉइस फिलिंग करेगा। एक, एक वो भी एक चॉइस भरनी है उसको, पाँच मिनट का काम होगा, आपको मिल गई आपकी बल्ले बल्ले, नहीं मिलेगी आपको सॉरी बोल के पैसे वापस कर देगा। ये बहुत होता है मेरे पास ना, हर साल राउंड वन के बाद टू के बाद लोग आते हैं, अरे सर किसी के साथ हमने दाव खेला था, उसने कहा था कि राउंड वन में ही फलाना दिला दूंगा, नहीं मिल पाया, सिर्फ खुद फ़ोन करके सारे पैसे वापस करे। फिर मैं समझाता हूँ कि आपको काउंसलिंग की नॉलेज भी है, जिस पर्टिकुलर स्टेट की आप बात कर रहे थे वहाँ तो सारा काम ट्रांसपेरेंटली हो रहा है, तो उसने कुछ करा ही नहीं, उसने तो खाली आपके लिए चॉइस फिलिंग करी थी और एक ब्लफ खेला था, एक उम्मीद थी उसकी कि आपको सीट अपने आप मिल जाएगी तो आप उसको पैसे दे दोगे, क्योंकि आपसे पहले ही वो पीडीसी ले चुका है। अक्सर ऐसे फ्रॉड ना लेते भी पीडीसी हैं, और फिर वापस कर दिया, और अगर आपको सीट मिल जाती वो पैसे उसके हो जाते। तो ये चाहिए कि आपको, और उसके लिए आप मतलब उस बंदे को आज भी गुण गा रहे हो उसके कि उसे वापस कर दिए, क्योंकि उसने कुछ करा ही नहीं था आपके लिए। तो ऐसे लोगों का फ़र्क समझिए कि कौन है जो काम कर रहा है, कौन है जो हवा में बातें कर रहा है। लास्ट ईयर बहुत था, देखिए जैसा मैंने कहा कुछ अब सीटें बची है जो मैं वीडियो में नहीं बोल सकता ना, जहाँ पर अभी भी एडमिशन पॉसिबल है बुकिंग करके। अब वहाँ पर एडमिशन कराने के पीछे एक शर्त है, लॉजिक है। अब जो भी कॉलेज ये कह रहा है कि मैं उनको कमिटमेंट दे रहा हूँ कि भाई आपकी सीट पक्की है, तो क्या वो हवा में कमिटमेंट हो जाएगी क्या?
नेपाल के एडमिशन तो लोगों ने ऑलरेडी बुकिंग करनी शुरू कर दी। मुझे कहते हैं सर आप हमेशा कहते हैं दो लाख रुपए भेजो, एक और एजेंट है वो तो कहता है सर बस बीस हज़ार रुपये भेज दो आपकी बुकिंग हो गई। आप खुद ही चीज़ सोचिए, एक चीज़ है जो आप एक करोड़ की लेने वाले हैं, नेपाल के केस में सत्तर लाख की लेने वाले हैं, क्या बीस हज़ार रुपये में बुकिंग हो जाएगी? भाई जब आप दस लाख की गाड़ी लेते हैं तो भी वो पचास हज़ार की बुकिंग अमाउंट लेते हैं ना, वो भी उनको पता है कि आप नहीं लोगे तो कोई और लेगा, बट आपके लिए एक सीट ब्लॉक करके रखना जो किसी और को नहीं दी जाएगी, क्या कोई बीस हज़ार में करेगा? क्योंकि पेरेंट्स को ना वो बड़ा मज़ा आता है जी, वो तो खाली बीस हज़ार मांग रहा है, विवेक सर आप एक लाख रुपए मांगते हो, दो लाख रुपये, भाई हम एक लाख मान लेके एक्चुअली आगे भेजते हैं और एक्चुअली आपकी सीट बुक होती है, और बीस हज़ार रुपये देखिए वो बंदा कुछ नहीं कर रहा, वो पैसे लेके उसे अपने अकाउंट में रख लिए और कुछ नहीं हो रहा आपका। तो इस चीज़ का फ़र्क भी समझिए, समझे कि आपके लिए एक्चुअली कुछ काम हो भी रहा है कि नहीं हो रहा है। तो सीट बुकिंग अमाउंट किसी को दे रहे हो ना तो सोच समझ के दीजिए कि मतलब बीस हज़ार रुपये में कोई सीटें बुक होती हैं क्या बीस पचास हज़ार रुपये में, राइट? तो अगर एक, एक करोड़ का कॉलेज है तो कम से कम दो लाख रुपए पाँच लाख रुपए तो लेगा ना वो सीट बुकिंग करने के लिए, या आपके लिए एक स्पेशल ट्रीटमेंट आपको देने के लिए। तो इस बेसिक लॉजिक का ध्यान रखिए। और जो ये कहते हैं पीडीसी दे दीजिए बाद में देख लेंगे, वो आप कभी कभार समझ लीजिए आपके लिए कुछ नहीं कर रहे हैं। तो it is not that important है ना कि करा कुछ नहीं, सिर्फ आपके लिए चॉइस फिलिंग करी जो आप खुद भी कर सकते थे, या हमें देते, हमारा बेसिक पैकेज ले लो पच्चीस हज़ार तीस हज़ार का, हम भी कर देते। जहाँ जो मैंने कहा कि जी हमें एक बंदा मिला था लास्ट राउंड तक, उसने बोला जी दिलाऊंगा दिलाऊंगा दिलाऊंगा, नहीं मिल पाई जी, पूरे पैसे वापस कर दिए। मैंने कहा बच्चे का साल किसका ख़राब हुआ, उसका कि आपके बच्चे का? तो मैं कहा जो आपके बच्चे के नंबर थे और जो कॉलेज की आपने बात की थी वह पॉसिबल ही नहीं था। तो वो सिर्फ लक पे खेलता रहा लास्ट तक कि शायद अपने आप आपको सीट मिल जाए, तो जो आपके साथ दस लाख का पीडीसी का चेक है और आप खुशी से देते। कमाल की बात ये है वो बंदा आज भी कह रहा है सर देखो वो बंदा था तो बहुत अच्छा, उसने तो बड़ी कोशिश ये करी। मैं कहा अच्छा आपने कोशिश देखी है उसकी, आप उसके साथ उस कॉलेज में गए थे, उस कॉलेज के चेयरमैन से मिले थे? मैं कहा वो जो होता है ना मैंने आपके लिए बड़ी कोशिशें करी, वो कैसे है? मतलब वो फ़ोन पे कहता था आपको कि कोशिशें करी हैं, क्या आपने जाके उसके ऑफिस में देखा कि वो आपके लिए पहाड़ तोड़ रहा है या पत्थर तोड़ रहा है? <laughs> कैसे कोशिशें हो रही हैं? या एक पाँच सेकंड का, दस मिनट का, पाँच मिनट का चॉइस लॉक फिलिंग करके आपके लिए कोशिश हो गई, हुआ कुछ नहीं, किस्मत के भरोसे आपके लिए बैठे हुए थे और किस्मत में आपको सीट मिल जाती तो वो पाँच दस लाख का पीडीसी उसका हो जाता, नहीं मिली तो आपको वापस कर दिए और आप आज भी उससे गुण गा रहे हो। तो इन चीज़ों का ध्यान रखिए, फिर ही अपने कंसल्टेंट चुनिए। कंसल्टेंट इस साल चुनना मेरे ख्याल से बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा 2024 में। जिस तरीके competition I can anticipate, competition definitely बढ़ेगा।
तो अच्छा कंसल्टेंट रखिए जो राउंड वन से ही पूरी स्ट्रेटजी बना के चले और नंबरों के हिसाब से, उसके हिसाब से अगर हमें डायरेक्ट डोर से एडमिशन लेना है या इनडायरेक्ट डोर से एडमिशन लेना है, वो फैसला भी आपको बहुत जल्दी करना पड़ेगा, राइट। कुछ लोगों ने तो अभी से सीट्स बुक करा ली हैं जैसा मैंने आपको कहा, बट वहीं जहाँ पर बुकिंग पॉसिबल है, जहाँ बुकिंग पॉसिबल नहीं है, जहाँ आपको पता है सौ के सौ परसेंट सीटें ऑनलाइन राउंड से मिल रही हैं, वहाँ पॉसिबल नहीं होता है। ये लॉजिक का खुद ही ध्यान लगा लीजिए, ओके। और हमें संपर्क करना चाहे, हमसे काम कराना चाहे, आप जानते ही हैं, we don't do any calling, we don't do any SMS। हम बात करने के भी चार्जेस लेते हैं। ढाई हज़ार रुपये अगर आपको फ़ोन काउंसलिंग करनी है, पाँच हज़ार रुपये अगर आके मुझसे मिलना है। और फिर हमारे चार पैकेज हैं, बहुत सिंपल है। उस पैकेज का वीडियो भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, नहीं तो बड़ा सिंपल है। तीस, पचास, पचहत्तर और डेढ़ लाख हमारे चार सर्विस चार्ज हैं। तीस हज़ार रुपये अगर आपकी सरकारी सीट आ रही है या एक फॉर्म भर के आपकी प्राइवेट आ जाएगी। पचास हज़ार अगर तीन के करीब आप, मुझे आपकी काउंसलिंग करवानी है, इंश्योर करना है कि आपका डिपॉजिट ख़राब ना हो। पचहत्तर अगर अगर छः से सात जगह फॉर्म भरना है। अक्सर ये लोग वो होते हैं पाँच सौ पचास नंबर वाले जो डीम्ड भी देख रहे हैं, कर्नाटका देख रहे हैं, केरल देख रहे हैं, छत्तीसगढ़ देख रहे हैं और एक दो स्टेट और देख रहे हैं। और डेढ़ लाख रुपये हमारा चार्ज होता है जो मैनेजमेंट कोटा या एनआरआई सीट लेना चाहते हैं। तो बड़ा सिंपल लॉजिक है। और लेकिन कुछ भी आपको जानकारी चाहिए तो पहले आप चार्ज देंगे और जो भी आप ढाई या पाँच हज़ार रुपये का बात करेंगे वो हमारे इन चारों पैकेज में भी एडजस्ट हो जाता है। एज ऑफ now अब से लेके नीट होने तक हम सबसे तीस हज़ार रुपये ही ले रहे हैं, चाहे किसी का पच्चीस पचहत्तर हज़ार का पैकेज बन रहा है पचास का, कि फिर स्कोर को देख के हम बाकी डिफरेंस ऑफ अमाउंट आपसे ले लेंगे। Okay, have a nice day. आपको हमारा नंबर पता ही है, nine six four three three six two three two zero. यही नंबर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी है और वो वीडियो भी डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा कि हमारे चार चार्जेस क्यों हैं, और वो वीडियो भी डाल दूंगा कि किस तरीके से दो हज़ार तेईस में काफ़ी रूल्स चेंज हुए जिसकी वजह से काफ़ी प्लानिंग्स लोगों की ख़राब हुई। तो वो counselor रखिए जो इमीडिएटली एक्शन ले। उसको अगर पता है कि जो दो हज़ार बाईस के रूल थे वो देखिए दो हज़ार तेईस में भी रूल ना अक्रॉस द टाइम चेंज हुए। मैं आपको बता रहा हूँ कि भाई हिमाचल का अचानक से राउंड थ्री राउंड भी ऑनलाइन हो गया ऑफलाइन के बदले। ये पहले नहीं लिखा हुआ था ब्रोशर में, ये राउंड टू के बाद एक्शन लिया गया जिसकी वजह से काफ़ी मामला ख़राब हो गया। बट एक होता है जो आपको अंधेरे में रखे और एक होता है कि जैसे ही रूल आया तुरंत आपको बताया और तुरंत हमने दूसरा एक्शन लिया कि सर जहां हमने सीट की बात कर रखी थी वो तो हमें नहीं दे पाएंगे, फंड वापस आना तो बहुत छोटी बात है, बट मेन बात है कि आप कहाँ सीट लें। ठीक है, have a nice day, bye bye, take care.